ये रहे क्वेश्चन आंसर। और आइए मालिक, ये देखिए, ये लगा बीएसएनएल चौका। ये गाना है जब तक फेरे ना हो पूरे साथ। पूछ लेना मम्मा से, मम्मा से ना, दादी से भी पूछ लेना भाई तुम, दादी को ज्यादा अच्छे से पता होगा, मम्मा को पता हो ना हो, दादी से पूछना तुम, तो दादी के टाइम का गाना है। तो ये आ रहा है भाई साहब भैया जी, रिटर्न का चैप्टर है, लेकिन उसमें जो लफ्फू सा सचिन है, बोलना पे आवे ना, बोले वो है ना, झिंगुर सा है। अब या हम झिंगुर झिंगुर से जब क्वेश्चन है उन्हें थोड़ा ना कराऊंगा मैं आपको, अरे हम तो थोड़ा सा वजन वाले क्वेश्चन कराएंगे आपको। और हमारी तरफ से पहला क्वेश्चन आपके लिए कौन सा, चलो <coughs> आइए जरा यहां पर आइए, ग्रुप टिक लगे बता देंगे भाई। <clears throat> बहुत अच्छा गाना है, देखा मेरा कमाल, कुमार सानू भी आज ताली बजा रहा है भाई साहब, हमारे गाने पे कुमार सानू ताली बजाता है। सोचो जरा कितने बड़े लेवल के सिंगर रहे होंगे हम, देख लो, नहीं तो आप भी दादी के टाइम के हैं, थप्पड़ मारू खींच के बता तुझे अभी निकम्मा कहीं का। <clears throat> Mister Anand Kumar a regular tax payer हैं, फाइल कर रहे हैं GSTR one for the month of be serious, फेरे बाद में पढ़ेंगे आप, रोक दो, पांचवा पड़ेगा <laughs> बाकी बाद में पढ़ेंगे। आनंद कुमार है, रेगुलर टैक्स पेयर है, जीएसटीआर वन फाइल कर रहे हैं for the month of August before the due date. Later in the month of February next year he discovers error in GSTR one for the month of August already filed. तो वो तो फाइल रिटर्न फाइल हो चुकी, बाद में पता लगा भाई कोई एरर है, तो आ, अगर already filed and want to revise it, वो रिवाइज रिटर्न फाइल करना चाहता है। You are required to advise him on future course of action in this section. क्या वो अगस्त के रिटर्न को रिवाइज्ड फाइल करेगा, या फिर अगर फरवरी में पड़ा है तो फरवरी का जो जीएसटीआर वन जा रहा होगा which is required to be filed on eleventh March, वहां जाकर उसे शो कर दे। क्या करेगा, वहां जाकर शो कर दे, अलग से आपको रिवाइज रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है।
वहाँ जाके सर पोर्टल पे अमेंडमेंट भी तो कर सकते हैं।
वही तो करेगा जाके <clears throat> अमेंडमेंट वाले पोर्शन में जाके वहीं तो क्लिक करेगा जाके कि बी टू बी है, बी टू सी क्या है, कैसे है, वहां जाकर कर देगा। कितना कंफर्ट रहता ना, जीएसटी पोर्टल देख लिया और वहां जाकर दिया, काम खत्म कर, दिमाग मार रहे ज्यादा। ठीक है जी। <clears throat> सर चैप्टर सोलह मारते हैं अब, दिमाग मत खराब कर, पहले क्वेश्चन कर ले। मैंने कहा ना भाई मैं ऐसे नहीं करूंगा, मुझे खत्म नहीं करना, कंप्लीट करना है। खत्म और कंप्लीट में बड़ा फर्क होता है। अगर आप एक राइट पर्सन से शादी हो जाती है, राइट पर्सन से, तो जिंदगी कंप्लीट है, और रॉन्ग से हो गई तो जिंदगी खत्म है, जिंदगी झंड है फिर भी घमंड है। आगे बढ़ते हैं, वो हालत हो जाती है। अब कैनन, कौन है बे? कैनन Kernan Enterprises registered supplier of designer wedding dresses under regular scheme. His aggregate turnover annual has aggregate annual turnover 30 lakh in preceding financial year. हाँ बोलो, हाँ 30 लाख का था। It is of the view that in the current financial year, पिछले साल में 30 लाख था, in the current financial year it is permitted to file its statement of outward GSTR 1 on quarterly basis. <clears throat> इसको लगता है क्वार्टरली बेसिस पे फाइल कर सकता है। While its accountant advise it to file the same on monthly basis. आप ही बताओ क्या करना चाहिए। जिद पकड़ रहा है कि नहीं नहीं मैं तो वो करूंगा, मैं तो क्वार्टरली फाइल करूंगा क्योंकि मेरा पिछले साल का एनुअल टर्नओवर 30 लाख रुपीस है। क्या बोलते हैं बताओ क्या होगा इसमें? <coughs> डेढ़ करोड़ तक मैंने आपको बताया था, डेढ़ करोड़ तक कारोबार आप पिछले साल में रहा है तो आप क्वार्टरली इसमें फाइल कर सकते हैं, दिक्कत वाली बात उसमें नहीं पड़ती है अपनी। तो section 37 stipulate that GSTR 1 for a particular month is required to be filed on or before, please थोड़ा करेक्शन करना है यहाँ पे, टेंथ की बजाय क्या करना है आपने, Eleventh, good, eleventh, eleventh day of the immediately succeeding month, that is monthly basis.
eleven.
Hmm. However, presently as a measure of easing compliance requirement for a small taxpayer, the detail of outward supply of goods or service or both to registered person can be furnished for the first and second month of a quarter up to a cumulative value of, uh, 50 lakh rupees in each of the month. ये QRMP की तरफ मोड़ दिया इसने कि देखिए आप QRMP की तरफ मूव कर रहे हैं तो आप वैसा भी कर सकते हैं। Using invoice furnishing facility electronically on the common portal from the first day of the month succeeding the एक से वो अपना निकल के आएगा वहां पे। The taxpayer opting for furnishing detail of outward supply on quarterly basis GSTR 1 on ये आ जाएगा। The option of return on quarterly basis is available taxpayer up to 5 crore तक ये स्कीम आपकी काम करके चलती है। अबे कहना क्या चाहते हो? In view of the same, Cabinet Enterprise can file GSTR 1 quarterly basis if it has opted to furnish the outward supply detail on quarterly basis and filing IFF on monthly basis. तो क्वार्टरली आपका GSTR वहां पे चला जाएगा। आपको पहले दूसरे महीने के लिए IFF के चलते हुए वो अपना भरना पड़ेगा B to B supplies, and फिर पहले दूसरे महीने का B to C और लास्ट थर्ड महीने के B to C and B to B all इकट्ठे करके आप GSTR 1 quarterly base पे फाइल कर सकते हो।
तो इसमें कंपोजिशन स्कीम लिख सकते हैं।
इसमें कॉम्पिटिशन स्कीम, कॉम्पिटिशन स्कीम के अंदर GSTR 1 नहीं जाता है, उसमें CMP 08 जाता है, इसलिए वो नहीं आ सकता। हाँ, इसमें वो लिखा जा सकता है कि हमारा अगर पिछले साल में अप टू 1.5 करोड़ है तो वहां पर वैसे बाय डिफॉल्ट भी हमें क्वार्टरली ऑप्शन मिल जाता है, वो लिखा जा सकता है इसके अंदर साथ में, ठीक है, ऐसे करके। हम्म, हाँ जी, वो लिखा जा सकता है। मोक्ष मैंने बता दिया बाबू।
<coughs> जी ओके, आगे चलो रे। थर्ड का सेवन, थर्ड का सेवन, काशी, बताइए काशी कौन सी मूवी में किसका नाम था? हम्म, पानी पी लूं मैं जब तक। काशी तुम सोच के बताओ किसका नाम था, किसका नाम था कौन सी मूवी में? 1.5 करोड़ वाला कैसे लिखेंगे बताओ सर? उसमें कुछ नहीं करना, बस इतना लिख देंगे। अगर हम आपको 1.5 करोड़ वाला लिखना है कि as per the provision of CGST law if the turnover in preceding financial year is up, मैं लिख देता हूं, आप इसका आंसर ऐसे करके भी लिख सकते हो, if turnover in preceding financial year is up to 1.5 CR then may file GSTR 1 on quarterly basis. तो उसके बाद conclusion, hence in the present case since the turnover of mister, uh, जो मैसर्स कैवनन, uh, एंटरप्राइजेस है 30 लाख का पड़ता है तो क्वार्टरली फाइल कर सकते हैं, इफ कर सकते हैं ऐसे करके, ठीक है।
फाइल में सी एम पी जीरो एट नहीं आएगा?
हम्म,
then file C M P zero eight. डेढ़ करोड़ तो कंपोजिट स्कीम के लिए है ना, कंपोजिट
हाँ भाई, क्यू आर एम उसके नहीं, नहीं, जीएसटीआर 1 के लिए अलग से लिमिट है, उसके लिए जीएसटीआर 1 के लिए अलग से लिमिट है उसमें। प्रियंका चोपड़ा सर, मूवी थी बाजीराव मस्तानी। श्रेया, तेरे में कभी आंसर नहीं दिखता, मैं कुछ पूछता हूं तेरा आंसर कभी नहीं आता। आज देख नए नए आ गए यहाँ पे, विजय कुमार, श्रेया, कहाँ छिपे रहते हो, कहाँ से आते हैं लोग ये? <laughs> नए नए नाम दिख रहे हैं आज मुझे यहाँ पे आके, जो इस फील्ड में अपने पकड़ बनाए रखते हैं। राहुल सैनी, वाह कमाल कर दी था भाई साहब, कमाल। हम्म, चलो जी, हाँ, काशी नाम सनी देओल का था, डायलॉग भी लिखे आ रहे हैं कि कातिया सातों को मारूंगा एक साथ मारूंगा। हाँ, वाह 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 वाह। क्यूआरएमपी में क्या लिखा है तीसरे पॉइंट में? गोल। कातिया की टोपी याद आ रही है, म्यूजिक भी याद आ रहा होगा उसका। निकम्मे। थर्ड का सेवन, चलो। <coughs> Kashi is a registered intra state supplier of goods in Haryana. During the month of August and September she was out of station on a religious pilgrims with her family. ओहो, 55 डेज की छुट्टी, इतने में तो बैच निकल जाता है वे, इतने में तो बैच निकल जाता है। क्या पहाड़ियों पे जाके क्लास ली थी, बता दो। Thus no business transaction was made during the August. अगस्त में धंधा नहीं हुआ। Miss Kashi is of the opinion that as there is no transaction, there is no need to file monthly return GSTR 1 for the month of August. However, her tax consultant has advised her to file nil GSTR 3B. Whether the advice given by the consultant is correct or not? Correct है कि बच्चा काशी पहाड़ों पर छुट्टी मना रहे हो, ये तुम्हें पता है, हमें पता है, सरकार को पता नहीं है। तो बता दीजिए कि भैया निल है, कोई काम धंधा नहीं हुआ, ऐसी की तैसी में जाओ, हम मना रहे हैं छुट्टी। जिंदगी इसे कहते हैं। ठीक, आओ आगे चले। Yes sir. <coughs> Will an answer A change if Kashi has placed an order for some purchases made during August over uh, her mobile phone, uh, which was being received in her premises, and she intends to take ITC on the same? अगर वो यहां पर <coughs> आईटीसी लेना चाह रहे हैं, आपको पता है वो जीएसटीआर वन वगैरह नील के फाइल हो जाते हैं, सिर्फ ऊपर क्लिक करना होता है, सारी टेबल हाइड हो जाती है। देखा था आपने ना, दिखाया था मैंने आपको ना, यहाँ पे ये जैसे ये ना अपना ये रहा फाइल जी निल जीएसटीआर वन, तो ऐसा अगर मैं जैसे इस पे क्लिक करूंगा ना, सब स्वाहा, सब खत्म। देखो ना, अगर आपको निल फाइल करना है तो अभी तो क्या ये फर्दर एक्सटेंड हो जाएगा, पूरा फॉर्म लंबा चौड़ा, ये इतना पूरा और, और खुल जाएगा आगे की तरफ, ये है ना, इतना सारा खुल जाता है। लेकिन लेकिन मालिक जब हम उसको निल करते हैं तो सारे के सारे टेबल्स अपनी ब्लैंक हो जाती है। अभी दिखाया था मैंने, वो सारी टेबल हट जाती हैं, कुछ बचता ही नहीं है। लेकिन वो ये कह रहा है कि भाई आपके पास कुछ इनवर्ट सप्लाई वगैरह थी, तो वैसे वाले केस में क्या निल की बात करी जा सकती है कि नहीं करी जा सकती, बताइए। तो बी में क्या बोलता है, nil G nil GSTR 3B means that uh, return has nil or no entry, no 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 entry, no entry in its all tables. जितनी भी आपको टेबल्स 3B के अंदर फिल करनी पड़ती है, कुछ लिखनी है, नथिंग टू डिक्लेयर, उसे बोलते हैं निल। लेकिन you have you have something to declare, then your return can not be file as nil. आप निल की फाइल नहीं कर सकते हैं। ओके, और शिट, ये क्या हुआ?
चलो ठीक है साहब, यस सर, आगे बढ़िए मालिक, आगे बढ़िए साहिब। एंड उसके बाद ये आ रहा है, assuming in a above Miss Kasi doesn't have internet facility in her mobile. ओह, पहाड़ों पे एयरटेल नहीं आ रहा क्या? एड में तो दिखाता है कि पहाड़ों पे भी रहता है Airtel. There is no facilitation centre notified by the commissioner. आसपास कोई सुविधा केंद्र भी नहीं है जहां पर जाकर रिटर्न फाइल करवा दे। Whether no return is required to be filed in the absence of means to file return. अगर रिटर्न फाइल करने के साधन इसके पास नहीं है तो क्या रिटर्न फाइल नहीं होगी? कहते हैं किस्मत की लकीरें हाथों में होती है, पर किस्मत तो उनकी भी होती है, इनके हाथ नहीं होते। कहते हैं रिटर्न फाइल करने के लिए इंटरनेट जरूरी होता है, लेकिन रिटर्न तो वहां भी फाइल होगी जहां पर इंटरनेट नहीं होगा। किस पे?
S M S
S M S one double four zero nine, one double four zero nine पे एसएमएस करना था आपको, वहां से वो करा दी जाएगी।
zero one nine
देखा मेरा कमाल? हाँ सर जी, चलो जी ये हो गया। आगे चल मेरा मुन्ना, थर्ड का टेन बे, थर्ड का टेन। ओ हो हो हो, you love me, you love me not. Gauri Shiva, हा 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 हा, रजिस्टर्ड पर्सन इन पंचायत, जय हो गौरी मैया की जय हो। Supplies goods taxable at rate of twelve percent CGST, twelve percent CGST six and SGST six percent. Thank you so much for clarifying it कि what is the bifurcation of twelve percent. Thank you, thank you so much. और आपने ये बताने के लिए कि आईजीएसटी रेट बारह परसेंट है, ये बहुत बहुत धन्यवाद आपका। In the state of Punjab and Haryana है, he was furnished the following detail in the detail in relation to independent supplies made by him in the quarter ending June इतना इतना। ओ हो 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 हो, पूछ कर आए बे, इतनी लंबी चौड़ी टेबल देके पूछता है। The aggregate turnover of Gauri Shiva in the preceding financial year 1.2 crore rupees with reference to rule number 59 of CGST rules, discuss the manner in which the details of above supplies are required. कैसे कैसे दिखाई जाएगी, इनवॉइस वाइज या कंसोलिडेटेड दिखाई जाएगी? बताइए रे, दस आइटम है, किसकी इनवॉइस वाइज जाएगी, किसकी कंसोलिडेट जाएगी? चेक करें। देखो सबसे पहले किसको ढूंढूं मैं, जो बी टू बी वाले हैं उन्हें ढूंढ लूं। रजिस्टर्ड पर्सन, ओ या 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 या, जब मैं टिक लगा रहा हूं ये मेरी ऐसे जाएंगी, कैसे जाएंगी?
invoice wise
invoice wise. ये भी जाएगी इनवॉइस वाइज, रजिस्टर्ड है ना। हम्म, पहले उसको एक तरफ से निकाल लूं। देखा मेरा कमाल, कितना तेज पढ़ रहा हूं आजकल मैं। ये देखो बी टू बी तो जाएंगे जाएंगे, साथ में कौन से आएंगे? इंटरस्टेट हो, ढाई लाख से ऊपर वाले हो। अब मैं ढूंढूंगा इसमें इंटरस्टेट कौन सा है। इंटरस्टेट ये रहा, क्या ढाई लाख से ऊपर है? ऐसे तैसे नहीं, ये हाँ ये है, नहीं ये तो ऑलरेडी आ चुका है अपना। और कौन सा इंटर इंटर इंटर, ये रहा इंटर, ढाई लाख से ऊपर का है, हाँ ढाई लाख से ऊपर का है। ओ, ओ, ओके ओके ओके, ये वाला आएगा नहीं आएगा? आ, आएगा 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 आएगा। तो ये आ गया आपका कंसोलिडेट आ जाता है मालिक यहाँ पे, ठीक है। <coughs> नहीं नहीं आ, इनवॉइस वाइज। ढाई लाख से ऊपर का इंटरस्टेट है और बी टू सी भले ही, तो ये भी आपका जाएगा वैसे करके। अगला इंटरस्टेट तो है बट पचास हजार छोड़ रहे, इंटरस्टेट पर अप टू नहीं छोड़ रहे।
आठ
अगला है इंटरस्टेट दो अस्सी का है और एक ये जाएगा आठवां है ना, एक जाएगा आपका आठवें नंबर का, ठीक है। और क्या इंट्रा इंटर तो हो गए अपने निपटाओ। तो आपके मेरे हिसाब से पहला और कौन सा रे, दूसरा और पांच, पांचवा, पहला दूसरा पांचवा और
पाँच
आठवां
आठवां और नवा दसवां, आठ नौ दस, एक दो पांच, एक दो पांच आठ नौ दस, एक दो पांच आठ नौ दस, एक दो पांच आठ नौ दस, एक दो पांच आठ नौ दस।
नौ दस
देखा मेरा कमाल, ये जाएंगे आपके इनवॉइस वाइज और बाकी सारे आपके जाएंगे consolidate. Yes yes yes, oh yes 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 yes, चलो रे चलो रे चलो आगे करना सर जी, अरे आगे चलो तो सही हमारे साथ, तुम हमारे साथ साथ चलते चलो। ये आपका हम्म, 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 ओ हो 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 हो। चलो ये करो अगला क्वेश्चन आप। Ayushman, a registered person having intrastate aggregate turnover 1.2 crore in the preceding financial year, did not file 3B in the month of September by 10th November. 10 नवंबर की डेट आ गई, निकम्मे ने 3B file ना करा अपना, कौन से महीने का, सितंबर का। सितंबर का जबकि फाइल हो जाना चाहिए था अपना 20 अक्टूबर तक, लेकिन फाइल ना किया, 10 नवंबर की डेट आ गई। The amount of tax payable for the month of September was 8 lakh rupees. All his supplies are interstate supply. Is there any late fee payable for the same? If yes, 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 what is the amount of late fee? क्या लेट फी पे करनी पड़ेगी या नहीं पड़ेगी? कितनी? यात्रियों से निवेदन है कि जो लेट फी की टेबल थी उसको खोल लें। यात्रियों से कृपया निवेदन है कि जो आपकी बुक में लेट फी की टेबल थी उसे खोल लें। कल जो हमने पढ़ी थी लेट फी, यात्रियों से निवेदन है कि उसे खोल लें। लैप से क्वेश्चन दे रखे हैं, अच्छा चल तो आजा बनाते हैं इसको लप्पी। हाँ कितना है?
एक हजार
एक हजार क्या?
रुपये।
क्यों
तो डेढ़ करोड़ से कम है ना टर्नओवर।
एक हजार किसके लिए?
G S T R
CGST के लिए।
कंप्लीट कितना होगा?
दो हज़ार।
दो हजार रुपए। तो यहां पर मैक्सिमम फीस हमें निकालनी है। दरअसल ये पूछ रहा है भाई, मैं यहां लिख देना मैक्सिमम फीस बतानी है, तो यहां पर आ गई एक हजार और एक हजार, ये आ गई आपकी दो हजार। चलो जी आगे, will your answer be different ने if Ayushman has intrastate aggregate turnover पांच crore in the preceding financial year, तो फीस क्या होगी रे?
पाँच हज़ार, ढाई हज़ार प्लस ढाई हज़ार,
ढाई हजार प्लस ढाई हजार, यहां पर हो जाएगी आपकी ये पांच हजार। कहां है बे? ये रही पांच हजार। आगे चलो, Will your answer be different if uh, the total amount of uh, payable in 3B for the month of September is uh, nil?
ढाई सौ प्लस ढाई सौ,
ढाई सौ प्लस ढाई सौ, ये अपनी यहां पे निकल के आ जाएगी पांच सौ रुपए की। करेक्ट है? ओके। <coughs> दिसंबर, दिसंबर 2021, पांच नंबर का क्वेश्चन आया हुआ है। PQR Limited have filed their 3B return for the month of August इतना with the due date that is बीस नौ इतना इतना। It was noticed in October that the tax due for the month of August have been short paid by rupees 10,000. Hmm. Hmm. अगस्त में दस हजार का पेमेंट कम हुआ। The shortfall of ten thousand was paid through e cash ledger and e credit ledger. सात हजार पांच सौ कैश लेजर से इतना दिया, क्रेडिट लेजर से इतना दिया रेस्पेक्टिवली। वाइल दस हजार का शॉर्ट पेमेंट था, जब पेमेंट किया तो कैसे किया, साढ़े सात हजार कैश से दिया और ढाई हजार क्रेडिट से दिया respectively for GSTR three B of October. October का जब जीएसटीआर थ्री बी फाइल किया था, वो फाइल कब किया होगा, बीस नवंबर को, वहां दिया। पेमेंट कब की थी, ट्रांजैक्शन कब की थी, अगस्त की थी। कब दे रहे हो, अक्टूबर के रिटर्न के साथ लटका के दे रहे हो। ब्याज लगेगा, हाँ लगेगा। ग्रॉस पे कि नेट पे?
ग्रॉस
ग्रॉस, ग्रॉस कितना अमाउंट है आपका, दस हजार।
दस हज़ार,
ग्रॉस अमाउंट है दस हजार। कितने दिनों का लगेगा भाई जरा बताना। <coughs> अगस्त की ट्रांजैक्शन थी तो इसकी ड्यू डेट क्या पड़ी होगी, सितंबर ना, ट्वेंटी सितंबर पड़ी होगी, तो वहां देना चाहिए था, लेकिन दिया कब है ये,
नवंबर, बीस नवंबर,
बीस नवंबर को दिया है। कितने दिन हो गए सितंबर कितने पड़े भाई, दस दिन पड़े सितंबर के, अक्टूबर के इकतीस पड़े, और अक्टूबर नवंबर कितने पड़े, बीस नवंबर के पड़े, कितने हो गए सिक्सटी वन डेज।
इकतीस, बीस, सिक्सटी वन,
इकसठ दिनों का ब्याज आना चाहिए, थ्री सिक्सटी फाइव ऐसी की तैसी, मल्टीप्लाइड बाय रेट क्या है अट्ठारह, डिवाइड बाई हंड्रेड, बताना कितना आ रहा है, दस हजार।
छत्तीस सौ,
देख रहे हो कहीं की ईंट कहीं करोड़ा, कहां प्रोविजन पड़ा था, सेक्शन पचास था ना आपका ये इंटरेस्ट वाला है तीन सौ, ये आंसर कैलकुलेट करो बे,
तीन सौ साठ, तीन सौ साठ, साठ,
कितना आ रहा है?
तीन सौ साठ आ रहा।
360। वो 300 रुपये बता रहे हैं बच्चे, तो
तीन सौ ग्यारह।
तीन सौ, तीन सौ एक बनेगा, तीन सौ बयासी पर कुछ आ रहा, इसमें कितना आ रहा है?
हाँ वही।
<coughs> वही तो आ रहा है, ये रहा ना, राउंड ऑफ कर दिया 301 पर आकर। अच्छा आगे क्या बोलता है? What would be your answer if GSTR 3B for the month of August had been filed belatedly on? Ah, कह रहा if your answer 3B for the month अगस्त महीने की ही रिटर्न लेट फाइल हो रही है इतने को, तो इंटरेस्ट ग्रॉस पे आएगा नेट पे आएगा?
ग्रॉस।
जिस महीने की ट्रांजैक्शन उसी महीने की रिटर्न में दिखाई जा रही है और लेकिन वो रिटर्न लेट फाइल हो रही है, नोटिस कोई आया नहीं है, तो आपका लगेगा वो नेट के ऊपर इस बार, राइट? तो कितना है भाई साहब? 7000 कितना रे? 500 इंटू सिक्सटी वन, डेज तो वही रहेंगे ना, डेज तो वही है ना, sixty one, three sixty five into eighteen divide by hundred, how much?
दो सौ पच्चीस।
दो सौ
टू ट्वेंटी फाइव।
टू ट्वेंटी फाइव। यहां आंसर अपना आ जाता है, चेक कर लीजिएगा। आया मजा? पहले बताओ भाई साहब, आज तक ईमानदारी से बताना, आपको अपने पूरे क्वेश्चन आंसर की बुक में जो कि आईसीएआई के कंटेंट से भरा पड़ा है, आपके सामने चाहे पास्ट एग्जाम क्वेश्चन आ जाए, चाहे आरटीपी एमटीपी का आ जाए, चाहे आईसीएआई स्टडी मटेरियल क्वेश्चन सामने आ जाए, एक क्वेश्चन आज तक ऐसा नहीं आया जिसने तुम्हें दुखी करके रख दिया हो कि यार ये जैसे अकाउंट्स में या एएफएम वगैरह में अपने क्वेश्चन होता है बड़ा दिमाग खराब करने वाले, एक भी ना आया आज तक। सारे क्वेश्चन तुम्हारे आगे लप्पू बन गए, सचिन बन गए आके। चलो जुलाई 2021 5 नंबर ले लो रे, फ्री के नंबर मिल रहे हैं। Explain who is required to furnish final return और टाइम लिमिट क्या है और लेट फी डिले की क्या हो जाएगी। तीन चीज पूछ रहा है, किनको भरनी होती है फाइनल रिटर्न, बोलो ना। छन्न से जो टूटे कोई सपना, जिनकी आरसी सरेंडर कर देते हैं या जिनकी आरसी कैंसिल करवा दी जाती है उनको अंतिम संस्कार वाली रिटर्न देनी होती है। दूसरा टाइम लिमिट क्या है, कैंसिलेशन ऑर्डर की डेट और effectiveness of the cancellation whichever is later, उसके 3 महीने के भीतर भीतर आपको रिटर्न भर देनी चाहिए। And what is the late fees? Late fee है आपकी सेक्शन नंबर 47 के अंदर आकर कि भाई अगर आपने फाइल नहीं करी है तो ऐसे वाले केस में क्या करेंगे, 100 rupees per day which may reduce to 25 rupees और rupees 5000 whichever is
lower.
lower, वहां तक की आपको फीस लगा दी जाएगी। टन टन, 5 नंबर आपके, 5 नंबर आपके। देखो सर अभी लिखा है किनको देनी होती है? <coughs> सरेंडर कर दी हो या कैंसिल कर दी गई हो, और तीन महीने में फाइल करनी है कैंसिलेशन और इफेक्टिव डेट से। और ये फीस ये आ गई और ये आ गई। आया मजा? बोलो बोलो मजा आया कि नहीं आया? देखा मेरा कमाल। आ, ओहो एक और पांच नंबर ले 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 ले। Who can be registered as GST practitioner? अरे मैं तो कह रहा हूं ये क्वेश्चन तुम्हारे लिए आ जाओ भाई साहब, तो धुआं उड़ा के आओगे वहां पे। दो पेज का आर्टिकल आपके पास में, कौन बन सकता है, करता क्या है, कैसे करता है, कौन अपॉइंट करता है, कैसे करता है, कहां ढूंढते हैं, काम क्या करता है, जिम्मेदारी किसकी रहेगी, साउंड पर्सन होना चाहिए, कम से कम ग्रेजुएट होना चाहिए, सीए, एडवोकेट वगैरह सब लपेट के आ जाओगे आप उसको। ओए होए नवंबर ट्वेंटी तीन नंबर, अच्छा तीन का आपके। In form GSTR one submission of invoice wise detail of outward supply is mandatory for all kind of invoice issued during the tax period. Comment on the validity of the, नहीं नहीं, वो कह रहा है कि भाई क्या सबका इनवॉइस वाइज देना जरूरी होता है? उसको बोलो नहीं, सिर्फ कुछ का ही इनवॉइस वाइज देना होता है, जो बी टू बी है या ढाई लाख से ऊपर की इंडस्ट्री ट्रांजैक्शन है और उनके जो बच्चे डेबिट क्रेडिट नोट उनका देना होता है आपको आ, क्या बोलते हैं इनवॉइस वाइज। अदरवाइज जो आपके ढाई लाख तक की इंडस्ट्री ट्रांजैक्शन है बी टू सी उनका भी आपका जाएगा कंसोलिडेट, और जितनी भी आपके otherwise B to C transaction उनका भी जाएगा आपका कंसोलिडेट, और इनके जो बच्चे डेबिट क्रेडिट नोट उनका भी जाएगा कंसोलिडेट। राधे राधे। लप्पो से क्वेश्चन है एकदम इजी पीजी। ओए है ले जनवरी 2021 तीन नंबर, क्या एग्रीगेट टर्न, अच्छा पूछा खूब गया इस चैप्टर से भाई, चैप्टर से पूछा खूब, शायद कोई अटेम्प्ट छूट रहा है बीच में, तीन नंबर पांच नंबर का क्वेश्चन आ रहा है, इसलिए जान लगाई मैंने तुम्हारे कहने के बावजूद भी कि चैप्टर दूसरा करा दो, मैंने कराया नहीं है। और मैंने एक बात और देखो, नोटिस नहीं कि तुमने क्या लास्ट मोमेंट पे भगाया नहीं जाता, जब पांच सात क्लास रह जाती तो फटाफट उड़ाया जाता सिलेबस। कसम तुम्हारी, मैंने एक मिनट भी आपका ये नहीं करा कि भाई चलो निपटाओ खत्म करो, नहीं, शिद्दत आज भी वही है जो पहली क्लास में थी। अपने किए हुए सारे वादे याद है मुझे और सारे निभाए मैंने आपसे। Aggregate turnover of Mister Prithvi registered person for the financial year सत्रह अठारह, अठारह उन्नीस वर एक सौ चालीस एंड एक सत्तर लाख। रजिस्टर्ड पर्सन है, फाइनेंशियल ईयर सत्रह अठारह, अठारह उन्नीस का टर्नओवर इतना इतना बनता था। He has not filed annual return GST. अच्छा बनती भी है इसके लिए क्या? क्या इसको एनुअल रिटर्न देने की जरूरत है क्या? इनका टर्नओवर 140 लाख और 170 लाख था, देनी देनी क्यों?
एक सौ चालीस वाले को नहीं देनी, एक सौ सत्तर में दे सकते।
और रैप्टा मारो खींच के, दो करोड़ तक वालों को नहीं देनी, दो करोड़ से ऊपर एनुअल रिटर्न की विंडो खुलती है बे निगम में, <laughs> उनमें भी नहीं देनी होती बहुत सारे लोगों को। कैजुअल टैक्स पर्सन हो गया, एनआरटीपी हो गया, TDS, TCS, ISD and government department, इनको नहीं देनी होती है। हाँ <laughs> वैसे करके देखा मेरा कमाल। हाँ हाँ यस, <clears throat> हाँ मेरा मन नहीं करा क्लास खत्म करने का, चलो हाँ आगे बढ़ते हैं मालिक। और <coughs> इसमें हो गया जी अपना काम खत्म, बहुत हो गया। अब अब जो बच्चे क्वेश्चन से आप कर लेना, बचा क्या है, निपट लिया चैप्टर, यहाँ खत्म है। जो बचे हैं उसे आप कर लेना, लप्पू लप्पू रह गया कोई दो चार। ऐसे करके आपका ये चैप्टर यहां पर आकर संपन्न हो जाता है। पर मेरा मन बिल्कुल नहीं कर रहा सिलेबस खत्म करने का।